नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत RTI लगाने या सूचना मांगने के कारण किसी भी PIO द्वारा या लोक सेवक द्वारा किसी RTI कार्यकर्ता, RTI आवेदक को किसी भी तरह की क्षति पहुंचाने का कार्य किया जाता है या उस पर जानलेवा हमला किया जाता है या हत्या कर दी जाती है, तो इस संबंध में उसके परिवार एवं RTI कार्यकर्ता को किस प्रकार सुरक्षा प्रदान करवाने हेतु संबंधित विभाग को एक शिकायत आवेदन मेल के द्वारा की जा सकती है, जिस पर कार्रवाई कर आवेदक को एवं उसके परिवार को समुचित सुरक्षा प्रदान की जा सकती है। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप भी RTI act का प्रयोग कर भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी ला सकें। और इस कार्य को करने में यदि आपको किसी भी PIO लोक सेवक से किसी भी तरह की क्षति की संभावना है तो अपनी सुरक्षा हेतु हो सामूहिक या व्यक्तिगत ईमेल से भी शिकायत प्रेषित कर सकते हैं। इसे इतना शेयर करें जे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो देखें, यह हमारे ग्रुप के द्वारा तैयार किया गया शिकायत पत्र है और सामूहिक रूप में किया गया है, जिसमें दो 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 हज़ार तेईस को ही भारत के कई राज्यों से ईमेल के माध्यम से हमारे हजारों साथियों के सहयोग से यह काम हुआ है। और मैं एक बात की सुनवाई तेरह दो दो हज़ार तेईस को, कहने का मतलब दस दिन बाद ही मैं आयोग के समक्ष सुनवाई कर रहा था, जिस विषय में मैंने इस बात को रखा मुख्य सूचना आयुक्त नरेंद्र कुमार सिन्हा के समक्ष, तो मुझे उपस्थित प्रतिपक्षीगण एसएचओ जो वहां उपस्थित थे उन्हें कड़ी हिदायत दी गई कि इन्हें समुचित सुरक्षा प्रदान की जाए और इसकी सूचना एसपी मधेपुरा को भी दी गई। उस समय मैं रतवारा एसएचओ सह PIO के खिलाफ सुनवाई कर रहा था। इसी दौरान नरेंद्र कुमार सिन्हा मुख्य सूचना आयुक्त जो बिहार के हैं, उन्होंने कड़ी हिदायत दी कि यदि इसे कुछ होता है तो आप लोग की जवाबदेही होगी और आप लोग भी फंस जाएंगे। इसलिए उन्होंने मुझे समुचित सुरक्षा प्रदान करने की गारंटी ली है और इसकी सूचना मधेपुरा एसपी को भी देने की बात कही। चूँकि मैं भागलपुर ज़िले से हूँ और तो इसकी सूचना भागलपुर ज़िले के जिला पदाधिकारी और एसएसपी को भी मैं पूर्व में दे चुका हूँ और इस ज्ञापन के माध्यम से यह हज़ारों मेल जा चुका है। चलिए आप लोग किस प्रकार से अपना शिकायत प्रेषित करेंगे देखें। IT act 2000 की धारा 4 के तहत मेल के द्वारा शिकायत प्रेषित करने के समय यह मेल के द्वारा भी शिकायत होता है जो IT act 2000 की धारा 4 के तहत वर्णन है। IT act 2000 की सुसंगत धारा 44 को के तहत मात्र राशि 1.5 लाख रुपये का आर्थिक रूप से प्रत्येक आवेदन पर दंडित होंगे। पत्रांक बिहार शिकायत IT कार्य RTI कार्यकर्ता सुरक्षा 4 दिनांक 2/2/2023। प्रेषक भारत के मतदाता सह करदाता सह RTI कार्यकर्ता। प्रेषित कहाँ कहाँ की गई है? पहला राष्ट्रपति, राष्ट्रपति के सचिव, राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली। दूसरा उच्चतम न्यायालय नई दिल्ली, उच्च न्यायालय पटना बिहार। तीसरा क्रमिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय नई दिल्ली। चौथा विधिक एवं न्याय मंत्रालय न्याय विभाग जैसलमेर हाउस नई दिल्ली। पांचवा राज्यपाल सचिव गृह विभाग मुख्य सचिव सामान्य प्रशासन विभाग पटना बिहार। छठा मुख्य सूचना आयुक्त नरेंद्र कुमार सिन्हा बिहार राज्य सूचना आयोग पटना बिहार। सातवां डीजीपी और एस आर एस भट्टी पटना बिहार। आठवां बिहार के जिला भागलपुर और मधेपुरा के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक। नौवां सक्षम प्राधिकारी जिन्हें मेल प्रेषित किया जा रहा है। आईपीसी 1860 की धारा 21 के तहत सभी लोक सेवक हैं। इसमें 17 लोक सेवक के विरुद्ध मैं RTI लगाकर भ्रष्टाचार का खुलासा किया है, जो हम पर पूर्व में 2 बार एफआईआर भी दर्ज करवा चुके हैं तथा एक बार जानलेवा हमला भी करवा चुके हैं। आईपीसी धारा 60 की धारा 52 के तहत सद्भावनापूर्ण पूर्ण ही कार्रवाई करना है। संदर्भ पूर्व में निम्नलिखित आवेदन दिए गए हैं। पहला पत्रांक बिहार शिकायत RTI कार्यकर्ता सुरक्षा 4 31/12/22। दूसरा स्मरण पत्र सेकेंड बिहार शिकायत RTI कार्यकर्ता सुरक्षा 3 23/8/2022। तीसरा स्मरण पत्र फर्स्ट बिहार शिकायत RTI कार्यकर्ता सुरक्षा 2 17/5/22। चौथा आवेदन शिकायत RTI कार्यकर्ता सुरक्षा 1 दिनांक 8/4/22। भारत का RTI कार्यकर्ता सह करदाता सह मतदाता दिव्यांग नाम प्रवीण कुमार शर्मा, पिता विश्वेश्वर प्रसाद शर्मा, राघोपुर टीकर, पंचायत नूरपुर, पोस्ट नाथनगर, थाना मधुसूदनपुर ओपी, थाना नाथनगर, जिला भागलपुर, राज्य बिहार, मोबाइल नंबर इतना इतना को सुरक्षा उपलब्ध कराने और अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत झूठा मुकदमा करने की धमकी देने, मारपीट करने और पुलिस द्वारा प्रताड़ित करने के संबंध में भारत RTI कार्यकर्ताओं की सामूहिक शिकायत प्रेषित है, जो 57 पेज की है। यह 57 पेज का पीडीएफ बनाकर इन सभी विभागों के और इन सभी पदाधिकारियों को हजारों मेल मेरी ओर से मेरी सुरक्षा प्रदान करने के लिए दी गई है, जिसमें आप लोगों को बताया कि मैंने तेरह दो दो हज़ार तेईस की सुनवाई नरेंद्र कुमार सिन्हा के समक्ष कर एसएचओ के समक्ष सुरक्षा की गारंटी ली गई और इसकी सूचना संबंधित एसपी को भी दी गई। आप देखें पत्रांक बिहार शिकायत RTI कार्यकर्ता सुरक्षा चार दो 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 हज़ार तेईस लोक सेवक पहला सुनवाई में देरी के लिए मुख्य सूचना आयुक्त नरेंद्र कुमार सिन्हा, बिहार राज्य सूचना आयोग पटना बिहार पर DGP R S Bhatti Patna Bihar FIR दर्ज कर जेल भेजे। दूसरा जिला मधेपुरा अंतर्गत रतवारा ओपी आलमनगर थाना में तत्कालीन रतवारा एसएचओ रामनिवास चौधरी रामनिवास पर DGP R S Bhatti Patna Bihar FIR दर्ज कर जेल भेजे। शिकायत का आधार पहला बिहार सूचना आयोग में पुलिस अधीक्षक मधेपुरा के खिलाफ वाद संख्या इतना और इतना सुनवाई करने जा रहा हूँ। यदि मेरी हत्या करवा दी जाती है तो इसमें पुलिस अधीक्षक मधेपुरा का भी हाथ होगा। कृपया शीघ्र मदद करने की कृपा की जाए। आवेदक मेरा नाम है या सत्रह सोलह पुलिस पदाधिकारी का नाम भी है। इनके खिलाफ सूचनात्मक आवेदन संबंधित कोर्ट में भी दी गई है। दूसरा, दिव्यांग एवं मेरे पूरे परिवार के सदस्यों पर ही रतवारा ओपी आलमनगर थाना कांड संख्या इतना डेटेड इतना दर्ज करवा दिया गया है। आवेदक यह भारत के मतदाता एवं करदाता सह RTI कार्यकर्ता पत्रांक बिहार शिकायत RTI कार्यकर्ता सुरक्षा चार दिनांक दो दो तेईस। तीसरा, हाईकोर्ट पटना में शिकायत दर्ज करने पर मेरी तरफ से वर्षों विलंब से एफआईआर दर्ज किया गया है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। आवेदक इस प्रकार करके 57 पेज का यह पीडीएफ बना है, जिसमें मेरी तरफ से हजारों मेल किए गए हैं हमारे सहयोगी के द्वारा, जो भारत के अनेक राज्यों से हैं। चौथा, मारपीट कर गंभीर रूप से सिर, आंख, गर्दन, कमर पर प्रहार कर जख्मी कर दिया गया था, जिस कारण घंटों बेहोश रहा आवेदक। पांचवा, दिनांक बाईस तीन दो हज़ार इक्कीस को जिला मधेपुरा अंतर्गत रतवारा ओपी आलमनगर थाना में मेरे प्रतिपक्षीगण से मिलकर तत्कालीन रतवारा एसएचओ रामनिवास चौधरी मेरी हत्या करवाने का प्रयास करते हुए मेरा मोबाइल भी छिनवा दिया गया, क्योंकि उसमें कई पदाधिकारी के खिलाफ भ्रष्टाचार का साक्ष्य था।
आवेदक। इस प्रकार यह घायल अवस्था का चित्र था, जिन्हें सभी साक्ष्य के साथ 57 पेज में यह सुरक्षात्मक आवेदन सुरक्षा प्रदान करने हेतु भारत के राष्ट्रपति, हाईकोर्ट और संबंधित पुलिस पदाधिकारी को दी गई है, जिसमें मुझे तेरह दो दो हज़ार तेईस की सुनवाई के दौरान सुरक्षा की गारंटी प्रदान की गई है। आप लोगों को भी यदि इस प्रकार की सुरक्षा चाहिए, आप लोगों को भी किसी RTI लगाने के कारण, किसी भ्रष्टाचार को उजागर करने के कारण जानलेवा हमला होने की संभावना है, तो आप लोग भी अवश्य इस प्रकार सूचनात्मक आवेदन मेल के माध्यम से एवं अन्य माध्यम से भी आप दे सकते हैं। RTI act 2000 की धारा चार के तहत शिकायत ईमेल के माध्यम से प्रेषित करने का अधिकार प्राप्त है। जय हिंद। जो इस चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं वो अवश्य जुड़ लें तथा इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन के बटन को ऑल पर ज़रूर क्लिक करेंगे। इसमें तीन प्लेलिस्ट बना हुआ है, must use RTI, against corruption एवं हेल्थ is wealth. Playlist में जाने के बाद अनेकों RTI से संबंधित, लोक शिकायत से संबंधित, लोकायुक्त से संबंधित जानकारी है। आप लोग अवश्य ग्रहण कर भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ें, जिससे भारत में भ्रष्टाचार में कमी आए तथा हम लोगों का काम आसानी से हो सके। जय हिंद।